पहले हज कोटा कम होने की वज़र से कितनी मारा मारी होती थी मैंने साउदी अरप के क्राउन प्रिंच से आगर किया था कि हमारे भारत के मुसल्मान भाई बैनों के लिए हज का कोटा बढ़ाएं सरकार ने महिलाओं को बिना महराम हज जाने की अनुमती भी दी इस इक्षेत्र में तीन तलाग से पिडित कितनी ही बेटियों का जीवन तबाह हो गया था और तिरह बेटियों का नहीं और तीन तलाग के कारण मुसिबत में आई उस बेटी उसके पिता भाई परिवार सब परेशार हो जाते थे अम्मोदी ने तीन तलाग के खिलाब कानून बना कर उनका जीवन भी सुरक्षित किया है पहले हज कोटा कम होने की वज़र से कितनी मारा मारी होती थी उसमें भी रिश्वत खोरी चलती थी और जादा तर्रसुगदार लोगी हज जाने का मोका पाते थे मैंने साउदी अरप के क्राउन प्रिंच से आगर किया था कि हमारे भारत के मुसल्मान भाई बेहनों के लिए हज का कोटा बढ़ाएं आज न सिर्फ भारत का हज का कोटा बढ़ा है बल्कि बीजान नियमों को भी आसान बनाया गया सरकार ने एक बहुत बड़ा एहम फैसला लिया पहले हमारी मुसलिम माताय बेहने अकेली हज करने जाए जाने ही सकती थी सरकार ने महिलाओं को बिना महरम हज जाने की अनुमती भी दी और मुझे हज जारों ऐसी बहने आसिरवा दे रही है जिनका हज जाने का सपना पूरा हुआ अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें